सो डियर स्टूडेंट्स करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन कह रहा है कि आपके पास एक स्ट्रेट वायर है जिसका मास है 400 ग्राम और length है 2 मीटर, करंट है 2 एम्पियर का, इसको एयर में सस्पेंड किया गया है, ठीक है, और कुछ मैग्नेटिक फील्ड भी है इस रीजन में। What is the magnitude of magnetic field? तो इस पर मैग्नेटिक फील्ड, कितनी मैग्नेटिक फील्ड में इसको सस्पेंड किया गया? तो क्योंकि एयर में ये वायर हैंग कर रही है तो इस पर दो फोर्स लग रहे होंगे जो इसको बैलेंस कर रहे हैं। एक तो इस पर नीचे की तरफ लग रहा होगा ग्रेविटी फोर्स एम जी, ठीक है। अब एम जी को बैलेंस करने के लिए मैग्नेटिक फोर्स लगना चाहिए ऊपर की तरफ, ठीक है। मैग्नेटिक फोर्स कहाँ लगना चाहिए? ऊपर की तरफ। तो इस पर मैग्नेटिक फोर्स ऊपर कब लगेगा? तो मैग्नेटिक फोर्स निकालने का तरीका देखो क्या है। मैग्नेटिक फोर्स निकालने का तरीका है F vector equals to I L cross B, ठीक है। अब इसको, ये जो है एल, इसको फर्स्ट वेक्टर मानेंगे, इसको सेकंड वेक्टर मानेंगे, इसको थर्ड वेक्टर मानेंगे। अपने राइट हैंड की फिंगर्स को फर्स्ट वेक्टर की तरफ पॉइंट करेंगे, पाम को सेकंड वेक्टर की तरफ पॉइंट करेंगे, तो आपको जो थंब होगा वो थर्ड वेक्टर की डायरेक्शन देगा। तो मैंने अगर राइट हैंड की फिंगर्स को फर्स्ट वेक्टर की तरफ पॉइंट किया और मैंने मान लिया कि मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ है, कहाँ है? अंदर की तरफ, तो फोर्स कहाँ लगेगा? ऊपर की तरफ, ठीक है। तो एल क्रॉस बी, पाम नीचे की तरफ, फोर्स लग रहा है ऊपर की तरफ। अगर मैग्नेटिक फील्ड अंदर नहीं होगी तो फोर्स नीचे लगेगा, बाहर होगी तो नीचे लग जाएगा। लेकिन ये अपन को खुद से पता लगाना है कि मैग्नेटिक फील्ड इसमें अंदर की तरफ होनी चाहिए, क्योंकि अंदर की तरफ होगी तभी मैग्नेटिक फोर्स ऊपर लगेगा, और अगर मैग्नेटिक फोर्स ऊपर लगेगा तो तभी वो इस नीचे लगने वाले ग्रेविटी फोर्स को बैलेंस कर पाएगा, और तभी ये वायर जो है ये, अ, सस्पेंड रह पाएगी एयर में, ठीक है। तो जो इसमें ऊपर लगने वाला फोर्स है दैट इज इक्वल्स टू नीचे लगने वाला फोर्स, तो B I L sine theta sine ninety हो जाएगा। साइन 90 क्यों होगा ये? क्योंकि, अ, जो थीटा एंगल होता है ये एल और बी के बीच का एंगल होता है। अब एल वो डायरेक्शन है, एल वो डायरेक्शन है जिस डायरेक्शन में करंट जा रहा है, तो करंट इधर है, मैग्नेटिक फील्ड स्क्रीन के अंदर है, तो दोनों के बीच में एंगल हो जाएगा 90 डिग्री। तो यहाँ सब्स्टिट्यूट करा मैंने साइन 90 बराबर एम जी, ठीक है। अब मेरे को बी चाहिए, बाकी सारी आई मेरे को गिवन है, एल मेरे को गिवन है, एम मेरे को गिवन है, जी मेरे को गिवन है, सब कुछ पता है। तो बी के इक्वेट कर देंगे, सारी वैल्यूज यहाँ सब्स्टिट्यूट करेंगे तो 0.98 टेस्ला आपका आंसर आ जाएगा।